Welcome everybody. आज हमारा टॉपिक है application of Macaulay method to find the deflection of the beam. तो इसके लिए हमने जो एक प्रॉब्लम लिया है, ये प्रॉब्लम है हमारा ए ए डी। ए डी एक बीम है जो यहाँ पर पिन सपोर्ट है, यहाँ पर रोलर सपोर्ट है। ए डी भी एक बीम है जिसमें यहाँ पर बी पर जो पाँच सौ न्यूटन का लोड लगा हुआ है और सी से डी तक यू डी एल लगा हुआ है चार सौ पचास न्यूटन पर मीटर का। इक्वेशन और इक्वेशन ऑफ स्टैटिक्स हम लोग जानते हैं कि जो यहाँ पर ए पॉइंट पर रिएक्शन की वैल्यू are one है, अगर उसका नाम रखें तो उसकी वैल्यू आती है चार सौ अस्सी न्यूटन, और इस डी पॉइंट पर अगर रिएक्शन का नाम are to है तो इसकी वैल्यू आती है nine twenty newton. Equation of statics से ये आप निकालना जानते हैं। हम लोग sigma F X, sigma F I और मोमेंट के सम का यूज़ करते हैं तो ये दोनों रिएक्शन आ जाती हैं, यहाँ प्रीवियस क्लास में पढ़ चुके हैं। और यही फिगर को मैंने यहाँ पर दोबारा से बनाया हुआ है। यहाँ पर ये जो ये ए और डी एक बीम है, बी पर पाँच सौ न्यूटन लोड है, सी से यू डी एल स्टार्ट हुआ है डी तक चार सौ पचास न्यूटन पर मीटर। तो यहाँ से हम लोग यहाँ पर ए पॉइंट पर हम लोग ऑब्जर्वर रहते हैं और ये एक्स एक्सिस है और ये वर्टिकल वाई एक्सिस है। तो हमारा प्रॉब्लम ये है कि, कि ये जो बीम है जो जिसका बेंड हो जाती है बाद में, ऐसे मान लो ये बीम हो गई, पहले बीम ऐसे थी, ये ऐसे बीम बेंड हो जाती है, तो किसी भी एक्स लोकेशन के लिए वाई की वैल्यू को फाइंड आउट करना है हमें Macaulay method से। तो अगर हम लोग इसमें हम लोग जानते हैं कि डबल इंटीग्रेशन मेथड में क्या होता है कि जैसे ए और बी के बीच में एक हमें एक सेक्शन लेना पड़ेगा और एक मोमेंट इक्वेशन लिखना पड़ेगा, और ऐसे ही बी और सी के बीच में एक सेक्शन लेना पड़ेगा, मोमेंट इक्वेशन लिखना पड़ेगा, और सी और डी के बीच में एक सेक्शन लेना पड़ेगा, मोमेंट इक्वेशन लिखना पड़ेगा। तो इससे हमें क्या होता है, डबल इंटीग्रेशन में कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन को सॉल्व करने का प्रॉब्लम आ जाता है। तो हम लोग ये चाहते हैं कि अगर हमें सिर्फ एक ही मोमेंट इक्वेशन लिखना पड़े और हमारा प्रॉब्लम को सॉल्व हो जाए, ताकि हमें दो कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन निकालना पड़ेगा। तो हम लोग इस प्रॉब्लम को यहाँ से शुरू करते हैं। ऐसे ही हमें फिर सी और डी के बीच में एक सेक्शन लेना पड़ेगा और उसका मोमेंट इक्वेशन लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम अगर एम ए और बी के बीच में अगर सेक्शन लेते हैं और उसका मोमेंट लिखते हैं तो हमें मोमेंट हमें मिलता है एम ए बी। तो अगर बीच में कहीं एक सेक्शन है तो मोमेंट होगा four eighty into x newton metre, और इसके लिए जीरो से बड़ा है एक्स और छोटा होगा दो से। ऐसे ही बी और सी के बीच में जो मोमेंट होगा, सिर्फ मोमेंट की वैल्यू अगर लिखें तो एम बी सी वो होगा four eighty x minus five hundred x minus two, because जो फाइव हंड्रेड होगा उसका डिस्टेंस, अगर फोर एटी का डिस्टेंस उस सेक्शन से x है तो फाइव हंड्रेड का डिस्टेंस जो होगा वो x minus two होगा, तो यहाँ x minus two से मल्टीप्लाई है। बी सी के लिए जो x very करेगा वो बी सी के लिए वो x very करेगा दो मीटर से बड़ा होगा x और छोटा होगा तीन मीटर से। सिमिलरली हम लोग सी और डी के बीच में एक मोमेंट लिख सकते हैं M C D. M C D जो होगा वो होगा four eighty x minus five hundred x minus two minus Minus four fifty x minus three का स्क्वायर डिवाइडेड बाई टू। और इस सेक्शन के लिए, सी डी सेक्शन के लिए x very करेगा, तीन से बड़ा होगा x और छोटा होगा पाँच से। तो इसमें इस एम सी डी को समझने के लिए एम सी डी को समझने के लिए मैं यहाँ पर एक सेक्शन सी से डी के बीच में कहीं भी एक सेक्शन ले लेते हैं हम लोग, जिसका इसका जो सेक्शन, ये सेक्शन है जो सी डी के बीच में लिया है, इसका ए से डिस्टेंस x है। तो आप देख सकते हैं कि इसके मोमेंट के लिए यहाँ पर अगर मोमेंट अगर लें इस सेक्शन पर, तो यहाँ पर चार सौ अस्सी का डिस्टेंस तो x है, इसलिए मैंने चार सौ अस्सी x लिखा है। पाँच सौ का डिस्टेंस सेक्शन से x minus two है, ये डिस्टेंस अगर यहाँ से यहाँ तक टू मीटर है तो इस पाँच सौ का इस सेक्शन से डिस्टेंस x minus two होगा। और ये जो यू डी एल है यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस जो होगा वो x minus three होगा। यहाँ से सेक्शन से जहाँ से यू डी एल सी से स्टार्ट हुआ है और सेक्शन तक का डिस्टेंस x minus three है, तो इसका जो इक्विवेलेंट लोड आएगा W equivalent वो x minus three by two, x minus three by two distance पर होगा और उसकी वैल्यू होगी W that is four hundred fifty और W into x, और x की जगह यहाँ पर है x minus three, तो ये लिखा हुआ है four fifty into x minus three, तो ये ये वैल्यू है फोर फिफ्टी और एक x minus three और एक डिस्टेंस है x minus three by two, तो ये आ जाएगा minus four fifty x minus three का स्क्वायर बाई टू। तो ये टर्म एम सी डी आप समझ गए होंगे कि ये ये इसकी वैल्यू ऐसे लिखी गई है।
Dienst.
अगर हमें अब ए और बी के बीच में अगर deflection निकालना हो तो हमें मोमेंट एम ए बी इसका दो बार इंटीग्रेशन करना पड़ेगा, तब हमें जाकर के वाई हम लोग प्राप्त कर सकते हैं। ऐसे ही अगर बी और सी के बीच में बी और सी के बीच में deflection निकालना है तो एम बी सी इसको E I D two Y upon D x square के बराबर करेंगे, दो बार इंटीग्रेशन करेंगे तो इसमें दो कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन इससे आएगा, दो कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन इससे आएगा। सिमिलरली एम सी डी के बीच में अगर deflection निकालना है तो इस इक्वेशन को E I D two Y upon D x square के बराबर करेंगे, फिर दो बार इंटीग्रेशन करेंगे तो एक दो कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन इससे आएंगे। उन सबको सॉल्व करना एक काफ़ी लेंथी कंप्यूटेशन हो जाएगा। तो डब्ल्यू एच मैकॉले एक ब्रिटिश मैथमेटिशियन इंजीनियर थे, उन्होंने एक ऐसा मेथड निकालने की कोशिश किया कि हमें हमें इसको इक्वेशन के छः कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन ना होकर सिर्फ दो कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन से सॉल्व कर लें। तो इस एम सी डी को अगर हम लोग ध्यान से देखें तो अगर ये जो इक्वेशन है, अगर x minus three, अगर ये जो है, अगर ये अगर नेग्लेक्ट हो जाए, ये नेग्लेक्ट हो जाए तो अगर ये टर्म हट जाए तो हमें ये एम बी सी मिल जाता है। और अगर x minus two term हट जाए, ऐसा अगर हम लोग फंक्शन डिफाइन करते हैं जिससे x minus two term हट जाए, और ये तो पहले हटी गई है, तो हमें ये फर्स्ट एम ए बी मिल जाएगा। तो इन्होंने काफ़ी इंटेलिजेंस से डब्ल्यू एच मैकॉले ने एक सिंगुलरिटी फंक्शन का यूज़ किया और सिंगुलरिटी फंक्शन ऐसे डिफाइन किया जाता है, इफ अगर इन्होंने एक फंक्शन है एफ एन एक्स, ये एन है, f n x is equal to f x, that is function Macaulay function या singularity function. इन्होंने ऐसे डिफाइन किया, इसको एक पॉइंटेड ब्रैकेट में ले लिया एक्स माइनस ए और इसकी पावर एन है, वो एन जो है वो नॉन नेगेटिव इंटीजर है। इसको ऐसे डिफाइन किया कि if x minus a x minus a is greater than और इक्वल टू जीरो हो, that is अगर एक्स माइनस ए अगर पॉजिटिव टर्म है, then F N x जो होगा एक्स माइनस ए की पावर एन जो होगा वो simple simple x minus a n के बराबर होगा। और if x minus a less than zero है, that is ये एक्स माइनस ए जो नेगेटिव है, तो जो फंक्शन होगा मैकॉले फंक्शन या singularity function, जिससे एक्स माइनस ए जो होगा ये ऐसे डिफाइन किया गया कि इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी। या इस इसको हम लोग कंबाइंड लिखें तो ये एफ से डिफाइन किया गया है f n x f n x is equal to f x, इसको एफ एक्स भी बोल सकते हैं, फंक्शन है। तो ये ऐसे डिफाइन किया गया है कि एक्स माइनस ए की पावर एन जो होगा f n x x minus a is equal to x minus a होगा when x is greater than equal to zero, when x is equal to greater than equal to zero, और जीरो होगा when x is less than equal to zero. तो ये फंक्शन ऐसे डिफाइंड है f n x that is f x, x minus a की power n is equal to x minus a की एक power n, x is greater than और इक्वल टू जीरो है, वरना अगर नेगेटिव होगा तो जीरो हो जाएगा। तो ये singularity function है। इसका यूज कर कर हम लोग इसे जो लास्ट मोमेंट इक्वेशन है एम सी डी, इसको बी सी सेगमेंट और ए बी सेगमेंट दोनों के लिए एप्लीकेबल कर सकते हैं। तो कैसे करते हैं हम लोग अभी देखते हैं। हाँ, यहाँ पर एक इसमें जो ये ब्रैकेट है, इसको ब्रैकेट को ठीक कर लीजिए, पॉइंटेड ब्रैकेट है, x minus a pointed bracket में अगर n, अगर x n जो होगा ग्रेटर देन जीरो, ये तो नॉन नेगेटिव इंटीजर होता है। अगर ये जो ब्रैकेटेड के अंदर जो क्वांटिटी अगर ये पॉजिटिव होती है तो ये जो पॉइंटेड ब्रैकेट है ये सिंपल ओपन ऐसे पैरेंथेसिस में बदल जाते हैं, ये फंक्शन है। और अगर ये नेगेटिव होता है तो ये जीरो हो जाता है। तो इसका यूज करते हुए हम लोग एक सिंगल मोमेंट इक्वेशन लिखते हैं एम सी डी की, उसको सिर्फ एम ही लिख देते हैं। वो होता है four eighty x minus five hundred, और जो पैरेंथेसिस थे उसको पॉइंटेड ब्रैकेट में कन्वर्ट कर देते हैं, x minus two minus four fifty by two, four fifty by two को हम लोग टू टू फाइव लिख सकते हैं, एक्स माइनस थ्री और ये पॉइंटेड ब्रैकेट का स्क्वायर। ये एक इक्वेशन बन जाती है मोमेंट। ये जो मोमेंट इक्वेशन है कंबाइंड के लिए कैसे लागू होगा, जैसे अगर अगर x जो है अगर तीन से छोटा है, x अगर तीन से छोटा है तो ये ये जो टर्म है ये नेगेटिव हो जाएगी, तो ये हट जाती है। तो ये जो ये वाला टर्म हट जाता है तो ये सिर्फ बीसी सेगमेंट के लिए एप्लीकेबल हो जाती है। और अगर फिर x अगर टू से भी छोटा होता है तो ये भी नेगेटिव टर्म हो जाता है, तो ये भी टर्म हट जाता है। तो ये जो ये सिंगल मोमेंट इक्वेशन है ये M A B, M B C और एम सी डी तीनों के लिए एप्लीकेबल हो जाती है।
इस इक्वेशन से हम लोग शुरू करते हैं। इसमें जो पहला टर्म है फोर एटी एक्स, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं four eighty x minus zero, और इसमें भी ब्रैकेटेड लगा सकते हैं। लेकिन ये जो पहला टर्म है इसमें अगर नहीं भी लगाएंगे तो भी, क्योंकि एक्स जो होता है जीरो से छोटा तो हो नहीं सकता, इसलिए इसको यहाँ तो हमने पॉइंटेड ब्रैकेट का यूज़ किया है लेकिन यहाँ नहीं किया है। कर सकते थे पर इसको यहाँ पर यूज़ नहीं करते हैं क्योंकि इसकी ज़रूरत भी नहीं है। लेकिन ऐसे भी लिखा जा सकता है फोर एटी एक्स ब्रैकेट में x minus zero minus five hundred, ये pointed bracket x minus two minus two two five x minus three, ये पॉइंटेड ब्रैकेट है, इसका स्क्वायर। अब इसमें deflection और slope निकालने के लिए जो इक्वेशन है इसको E I d two y upon d x square के बराबर करेंगे। E I d two y upon d x square is equal to four eighty, इसको x minus zero pointed bracket में या ओनली एक्स लिख देते हैं, minus five hundred x minus two minus two two five x minus three का स्क्वायर। इसका हमने नाम रखा है इक्वेशन नंबर वन। अगर इसका हम लोग एक बार इंटीग्रेशन करते हैं तो हमें मिलता है E I d y by d x equal to four eighty. और ये जो ब्रैकेट है, ब्रैकेटेड फंक्शन है, जिसको singularity function या मैकॉले फंक्शन भी बोलते हैं, ये इंटीग्रेशन के रूल्स को फॉलो करते हैं। ये सीधा सीधा इंटीग्रेशन हो जाएगा, फोर एटी एक्स का हो जाएगा x square by two minus five hundred x minus two का हो जाएगा x minus two, pointed bracket वैसे के वैसे रहेंगे, square by two minus two two five x minus three का स्क्वायर का हो जाएगा एक्स माइनस थ्री का थ्री बाई थ्री। जो ये इक्वेशन हो जाती है two forty x square minus two fifty x minus two pointed bracket square minus two two five by three जो होता है इससे सेवेंटी फाइव आता है, minus seventy five x minus three x minus three का क्यूब प्लस एक constant of integration c one. This is the equation number two. इसका एक बार और इंटीग्रेशन करते हैं तो हमें मिलता है E I y is equal to two forty x square का हो जाएगा x cube by three minus two fifty x minus two का ब्रैकेट का हो जाएगा x minus three by three seventy five by four x minus three की power four plus c one x plus c two. This is the equation number three. Option c one और सी टू की वैल्यू निकालने के लिए इसमें बाउंड्री कंडीशन लगाएंगे, क्योंकि ये सिंपली सपोर्टेड बीम है इसलिए बाउंड्री कंडीशन होगा x is equal to zero पर y is equal to zero and and x is equal to L, जो कि x is equal to five है क्योंकि total length of the beam five है, x is equal to five metre पर भी y is equal to zero. तो इक्वेशन नंबर थ्री जो y और x का रिलेशन है, अगर इसमें हम लोग x is equal to zero रखते हैं तो हमें मिलता है y is equal to zero, तो ई वाई वाई की जगह ज़ीरो, और यहाँ पर ये हो जाएगा two forty by three, two forty by three, two forty by three से भी एटी आता है, टू फोर्टी बाई थ्री इसकी जगह हम लोग यहाँ इसकी जगह हम लोग एटी लिख सकते हैं, अभी अगले अगले टर्म पे मैं लिख दूंगा टू फोर्टी बाई थ्री, यहाँ भी टू फोर्टी बाई थ्री चलने देते हैं, two forty by three x cube minus x की जगह जीरो रख देंगे minus two fifty by three. और इस टर्म को हम लोग ध्यान से देखते हैं, एक्स माइनस टू का क्यूब, अगर ये एक्स जो होता है ये जब जीरो रखेंगे तो ये दो से छोटा हो जाएगा, मतलब ये नेगेटिव टर्म हो जाएगा, तो इसकी वैल्यू वैसे भी जीरो हो जाएगी। और वैसे के वैसे ही minus seventy five by four, ये एक्स माइनस थ्री की पावर फोर, इसमें जो ये है एक्स जीरो रखते ही ये नेगेटिव हो जाएगा, और नेगेटिव के लिए जो मैकॉले फंक्शन है उसकी ऑटोमेटिक वैल्यू आप जानते हैं कि जीरो हो जाता है, तो ये दोनों टर्म हट जाएंगी। तो यहाँ पर प्लस सी वन और एक्स की जगह जीरो प्लस सी टू, और ये एक्स जो है ये जीरो है, तो ये यहाँ पर हमें मिलता है this implies that c two is equal to zero. ठीक, हमें सी टू का वैल्यू आ गया। ऐसे कैसे ही अगर हम लोग इसी में अगर दोबारा से हम लोग x is equal to five रखते हैं तो E I y is equal to zero होगा फाइव मीटर पर, two forty by three x होता है, एटी होता है तो एटी रख दिया, एक्स एक्स की जगह फाइव रखना है, minus two fifty, two fifty by three से जो होता है इससे eighty three point three three आता है। अब x is equal to यहाँ पर हम लोग फाइव रख रहे हैं तो ये पॉजिटिव है, फाइव माइनस टू तो ये यहाँ पर ये जीरो नहीं होगा, ये थ्री का क्यूब हो जाएगा, minus seventy five by four जो होता है वो एटीन पॉइंट सेवन फाइव के बराबर होता है, और यहाँ पर फाइव रखेंगे, x की value five minus three that is two, तो ये टू की पावर फोर हो जाएगा, प्लस सी वन और x की जगह रखेंगे फाइव प्लस सी टू तो जीरो है ही सही। तो इस इस इक्वेशन को अगर हम लोग सॉल्व करते तो हमें यहाँ से सी वन निकल करके आता है minus one four nine zero point zero one eight, और सी वन का जो यूनिट होगा वो न्यूटन मीटर स्क्वायर होगा। तो यहाँ पर सी वन का वैल्यू आ गया, सी टू जीरो है। तो इस इक्वेशन को अगर हम लोग अब फाइनल दोबारा से सी वन सी टू की वैल्यू इक्वेशन नंबर थर्ड में रखेंगे तो हमें इक्वेशन हो जाता है E I y is to two forty by three that is eighty, eighty x cube minus two fifty by three, ये होता है eighty three point three three के बराबर, eighty three point three three x minus two का cube minus eighteen point seven five x minus three की power four plus c one that is minus one four nine zero point zero one eight plus c two, c two है ही वैसे जीरो। तो ये इक्वेशन जो मिलती है इससे हम लोग किसी भी इसमें कोई भी एक्स की वैल्यू रखें जीरो से फाइव मीटर पर, किसी भी एक्स वैल्यू पर ये वाई की वैल्यू हमें दे देगा। तो ये Macaulay method का हमने एक्सप्लेन किया है, इससे हम लोग किसी भी एक्स पर वाई की वैल्यू निकाल सकते हैं। स्टूडेंट्स, इसमें आपको सबसे ज़्यादा Macaulay method का यूज़ करने के लिए ध्यान रखना है कि सबसे पहले तो कोऑर्डिनेट सिस्टम जो ऑब्जर्वर होगा वो यहाँ पर होगा लेफ्ट हैंड पर, और दूसरा जो हमें इसमें ध्यान रखना है कि वो जो सेक्शन होगा वो लास्ट सेगमेंट में लेना है। लास्ट सेगमेंट यहाँ पर इस प्रॉब्लम में सी डी है, इसलिए मैंने जो Macaulay method का यूज़ करने के लिए सेक्शन जो होता है वो लास्ट सेक्शन में इसलिए लिया जाता है because उस सेक्शन को लेने से ये लोड भी कवर हो गया और ये भी लोड कवर हो गया। तो इसमें Macaulay_method में सेक्शन जो होता है मोमेंट लेने के लिए वो लास्ट सेगमेंट में इसलिए लिया जाता है ताकि वो सारी लोडिंग को कवर कर लेता है, कोई भी लोडिंग छूटती नहीं है। तो वो जो मोमेंट जिस लास्ट सेगमेंट पे जो मोमेंट लिया जाता है वो जो इक्वेशन बनती है वो पूरी बीम की मोमेंट को रिप्रेजेंट करता है। तो यही आप ध्यान रखिएगा।